प्रवासी लोगों लोगों को उनके घर जाने की इजाज़त दे दी गई है वहीं उधम सिंग नगर के दोरे पर रहे सांसद अजय भट ने प्रेस कॉंफरेंस कर मोधी सरकार की उपलब्धियां गिनाई अजय भट ने कहा के केंवर सरकार के आर्थिक पैकेज से MSME सेक्टर को काफी फायदा होगा आज किसानों के खातों में किसान सम्मान निदी दो दो हजार रुपे डाल के छे हजार रुपे सालाना दे रहे हैं इस समय आपने देखा है कि उद्योगों में थोड़ा सा गमी आई है तो उनके लिए अलग से पैकेज दिया MSME के लिए अलग से पैकेज दिया गरीब मजदूरों के लिए अलग से पैकेज दिया काशिपूर के बाचपूर में पैट्रोल पंप पर होई लूट मामले में पूलिस ने खुलासा कर दिया है पूलिस ने पाँच बदमाशों को गिरफतार कर लिया है पकड़े बदमाशों के पास से लूटी गई रकम के 3,15,000 रुपे बरामत हुए हैं जबके घटना में इस्तिमाल तमंचों को भी बरामत कर लिया गया है पैट्रोल पंप के मैनेजर ने साड़े साथ लाग की रकम लूटना बताया गया था जबके बदमाशों ने कोल रकम 3,15,000 रूटना कुबूल की लेकिन इसमें एक चीज़ ये सामने आई है कि इनके द्वारा जो पैसे लूटे गए है उनकी अमाउंट जो है 3,30,000 के आस्पास बताया गया है वहीं उत्राखंट बोर्ड, हाई स्कूल और इंटर के बाकी 13 विशों की परिक्षाएं 20-24 जून तक होंगी श्रिक्षा मंत्री अर्विन पांडे ने ABP गंगा से खास बाचीत में इसका एलान किया सभी परिक्षा केंद्रों को जल्द से जल्द खाली कराया जाएगा परिक्षा केंद्र में 15 जून से 19 जून तक सैनिटाइजेशन होगा जिसके बाद बोर्ड परिक्षाएं संपन कराई जाएगी बोर्ड परिक्षा की कौपियों की जाच का काम 15 जुलाई तक चलेगा जो हमारे बिद्धाला परेंटाइन सेंटर बंदे थे वह स्वास्ति बाद के मादन से या जिस सस्ता के अंदर भी देख लेंगे चल ले होगा वहीं हल्दवानी में एने स्यू आई कारे करताओं ने उच्छ शिक्षा निदेशाले के बाहर धरना दिया च्छात्रों की मांग है कि निजी विश्विद्याले में पढ़ने वाले च्छात्रों को बगएर परिक्षा के प्रमोट किया जाए साथ ही ये एक सेमिस्टर की फीस भी माफ करने की मांग कर रहे हैं उदर उच्छ शिक्षा निदेशक का कहना है कि उनके पास अभी तक कोई भी निदेश नहीं आये हैं इसलिए फिलहाल यूजी सी की गाइड लाइन्स का ही पालन होगा जोशी मट में चार धाम यात्रा को शुरू करने का विरोध हो रहा है हकुमत धारी रावल और धरमादिकारी इससे जुड़े वैपारी भी वैपारी भी इसका विरोध कर रहे हैं इनका कहना है कि मौजूदा हालात में चार धाम यात्रा को शुरू करना ठीक नहीं है इससे कुरोना के संक्रमन का खत्रा और बढ़ सकता है आपको बता दें कि जोशी मट में चार धाम में से एक बद्रीनात मंदर इस्थित है जिसकी यात्रा भी बंद है किदारना धाम में आबदा में शतिक रस्त हुए भवनों का निर्मान काम आखरी चरण में है धाम में तीर्थ पुरोहितों के 46 भवन बनकर तयार हो गए हैं इन भवनों को भूकम, बर्फबारी और आबदा को ध्यान में रखकर तयार किया गया है बाबा शिव का धाम किदारना धीरे धीरे अपने पुराने रंग में लोट रहा है जून 2013 की आपदा में तबाह हुए भवनों का निर्मान लगभग पुरा हो चुका है आपदा में तबाह हुए तीर्थ पुरोहितों के 46 भवन बनकर तयार हैं इन मकानों को भूकम, बर्फबारी और भविश्य की चुनोतियों को ध्यान में रखकर तयार किया गया है 2013 की आपदा में 46 भवन तबाह हो गए थे जिन में से 41 भवन पहले की तरह से तयार किये गए हैं जबकि GSW के सहयोग से 5 भवन तयार किये जा रहे हैं जिनका काम आखरी चरण में है तोटल जो GSW ने कहा है अभी फिलाल के लिए 5 मकान बनाने हैं जिसमें से 2 मकानों कंप्लीट हो गए हैं और 3 मकानों के काम बहुत पीजी से चल रहा है जिन मकानों में वो सारे मकान गरवाली सेली में बने हुए हैं उनमें जैसे क्लैडिंग के स्टोन लगे हुए हैं बाहर से प्लस्टर के बाहर से क्लैडिंग के स्टोन लगे हुए हैं टीक के दरवाजे हैं डबल दरवाजे वाले सारे घर ऐसे बने हुए हैं और जो इन भावनों का निर्माण पहाड़ी शैली में किया जा रहा है, साथ ही धाम में अभी कई और निर्माण काम भी किये जा रहे हैं इन बड़े प्रोजेक्ट जिसमें सबसे पहले था सरस्वती नदी पर सुरक्षा दिवाल का निर्माण का रहे और वहां पर भव्य घाट का निर्माण करना और बंदिर के पीछे आदिगुरु संक्राचारे के समाधी बनाना और तीसरा जो उनका बड़ा प्रोजेक्ट था तीरत पूरद के लिए भवनों का निर्माण का रहे था जो जिसके लिए उन्होंने पचास करूर के आसपास तक का जो है वो खर्चा भी कर लिया है और अभी उनका काम आगे जाए जाए इस बार बर्फबारी से पुनर निर्माण काम काफी प्रभावित हुए हैं मगर अब उमीद है कि बचे हुए काम भी जल्दी पूरे हो जाएंगे हाला की लॉकडाउन की वज़े से किदारनाध धाम में फिलाल सननाटा है मंदिर समिती के कुछ कर्मचारी पुलिस जवान और मजदूर ही धाम में मौजूद है रूतर प्रयाक से रोहिट डिमरी की रिपोर्ट एबीपी गंगा और अब वक्त है फास्ट न्यूस का आईए उत्राखन की तमाम बड़ी खबरें आपको दिखाते हैं फटाफट अंदास में खतीमा में वन विभाग ने बरामत की जंगल से चोरी से काटी गई लकडियां करीब चार लाकी मत की साल की लकडियां बरामत खतीमा में मानको को हिसाब से नहीं बन रही थी सड़क गुसाय लोगों ने रुपाया सड़क का काम टनकपोर रोड से लुहिया हेट पावर हाउस तक बन रही है सड़क जोशिमट में वन विभाग की टीमों को ग्रामीनों ने रोका फूलों की घाटी से में जाने की कोशिश कर रही थी टीम कोरोना के बढ़ते संक्रमन को लेकर ग्रामीन चिंते कोड़ द्वार में होम गार्ड और पी आडी जवानों को दी गई साइकल अब रात के समय साइकल पर गष्ट करेंगे जवान उधम सिंग नगर के जिला स्पताल में कुरोना के साथ मरीज हुए डिस्चार्ट 14 दिनों तक रहना होगा होम कॉरंटी सितार गंज में खुद बहन चेकिंग करने लगे एएसपी लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का और मास्क लगाने का दिया निर्देश प्रिशासन आईटी बीपी और वन विभाग के सयोग से कर रहा पौधार उपड और इसी के साथ उत्राखंट प्राइम में अभी बस इतना एबीपी गंगा पर खबरों का सिलसिला लगातार बना रहेगा आप देखते रहे हैं एबीपी गंगा खबर आपकी जबान की